हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Nitin. Welcome to my channel English Hinglish 24x7 by nitz. दोस्तों, इंग्लिश याद करना नहीं, इंग्लिश में बात करना सीखिए। दोस्तों, जब भी मेरे पास स्टूडेंट्स आते हैं और वो मुझसे कहते हैं कि सर हम अपनी इंग्लिश को परफेक्ट करना चाहते हैं, तो दोस्तों मैंने जो नोटिस किया वो एक कॉमन इशू जो सब स्टूडेंट्स फेस कर रहे हैं, यानी कि हर एक वो इंसान जो इंग्लिश को परफेक्ट करना चाह रहा है वो फेस कर रहा है कि इंग्लिश को लेके वो कॉन्फिडेंस कभी उनके मन में आ नहीं पाता है। वो हमेशा कहते हैं कि सर हम इंग्लिश को समझ तो लेते हैं, पर जब भी हम इंग्लिश में रिप्लाई देने की कोशिश करते हैं या इंग्लिश बोलने की कोशिश करते हैं तो एक अजीब सा डर हमारे मन में आ जाता है। आज के दोस्तों वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि इसके पीछे की असली वजह है क्या। आपको ये लगता है कि इंग्लिश बोलना बहुत मुश्किल है, ऐसा नहीं है दोस्तों, कारण कुछ और है जिसकी वजह से आपके मन में ये डर आता है कि इंग्लिश एक बहुत मुश्किल लैंग्वेज है और उसे हम क्यों नहीं बोल पा रहे हैं, क्यों नहीं समझ पा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट करे आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आप किसी भी लैंग्वेज में, मैं दोस्तों इंग्लिश की बात ही नहीं कर रहा, अगर आप किसी भी लैंग्वेज में परफेक्ट होना चाहते हैं, चाहे वो कोई भी लैंग्वेज हो, तो दोस्तों उसके लिए आपको कुछ चीज़ों को परफेक्ट करना पड़ेगा। खाली एक पर्टिकुलर चीज़ कर लेने से आपका डर जो मन का है वो दूर नहीं हो जाएगा। आज की वीडियो में दोस्तों वन बाय वन वो सारी चीजें आपको बताऊंगा जिसे करने के बाद आपके मन का जो डर है इंग्लिश का वो दूर हो जाएगा। चलिए दोस्तों समझते हैं वो चीजें हैं क्या। दोस्तों पहली चीज है स्पीकिंग। दोस्तों हर एक लैंग्वेज के चार इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं, उन्हें आप सेगमेंट्स कहिए, फैक्टर्स कहिए, चार इंपॉर्टेंट पार्ट कहिए। पहला दोस्तों जो पार्ट होता है वो किसी भी लैंग्वेज का इंपॉर्टेंट वो होता है स्पीकिंग। हम दोस्तों इंग्लिश का एग्जांपल लेके चलते हैं। अगर आप अपनी इंग्लिश को परफेक्ट करना चाहते हैं तो उसका पहला जो इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है स्पीकिंग, जिसे हर कोई इंसान परफेक्ट करना चाहता है। दोस्तों स्पीकिंग परफेक्ट कैसे होगी उसके लिए ऑलरेडी मैं अपनी वीडियोज में आपको बताता रहता हूं, तो उसके लिए डिटेल में जाने की आज हमें जरूरत नहीं है। बस मैंने आपको एक पॉइंट बता दिया कि किसी भी लैंग्वेज को परफेक्ट करना चाहते हैं, यानी कि मान लीजिए आप इंग्लिश को परफेक्ट करना चाहते हैं तो उसको परफेक्ट करने के लिए सबसे पहली चीज जो आपको परफेक्ट करनी पड़ेगी वो है स्पीकिंग, यानी कि आपको अपने स्पीकिंग स्किल्स पे काम करना पड़ेगा, यानी कि उनको परफेक्ट करना पड़ेगा। और ये कैसे पॉसिबल है तो उसके लिए काफी सारी वीडियोस मेरे चैनल पे अवेलेबल है जिनसे टिप्स लेके आप अपने स्पीकिंग स्किल्स को इंप्रूव कर सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों दूसरे पार्ट की। दोस्तों जो दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट है इंग्लिश लैंग्वेज का वो है हमारा लिसनिंग। अब दोस्तों आप कहेंगे सर स्पीकिंग का लिसनिंग से क्या लेना देना, भाई मैं तो इंग्लिश सीखने के लिए आया हूं। आप कहोगे सर कोर्स का नाम तो है स्पोकन इंग्लिश, यानी कि हम इंग्लिश बोलना सीख रहे हैं, तो मैं लिसनिंग क्यों सीखूं, मैं अपना टाइम वेस्ट क्यों करूं। बस दोस्तों यहीं से प्रॉब्लम शुरू होती है। आप देखिए जब हम किसी चीज़ को सीखने की कोशिश करते हैं, यानी कि जब हम इस कोर्स को ज्वाइन करते हैं, तो हमारे मन में बस एक ही हमारे जो मोटिव होता है कि हमें perfect english बोलना सीखना है। दोस्तों इसकी वजह से होता क्या है कि बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स आपके आपकी कमांड में से छूट जाते हैं और जिसकी वजह से लाइफ लॉन्ग एक डर आपको परेशान करता रहता है। अब मैं आपको बताता हूं दोस्तों कि लिसनिंग इंपॉर्टेंट क्यों है। फॉर एग्जाम्पल आप इंग्लिश में किसी से बात कर रहे हैं, आपने मुझसे कहा hello sir how are you, ये आपने मुझसे बोल दिया। अब दोस्तों ऑब्वियसली मैं आपके बात का रिप्लाई भी तो करूंगा, है ना। जब मैं आप रिप्लाई करूंगा तो आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए लिसनिंग स्किल्स, है ना दोस्तों। अगर आप मेरी बात को सुनोगे ही नहीं या आपके अंदर पेशेंस नहीं है या आप सुनने के लिए तैयार नहीं हो, तो ऑब्वियसली दोस्तों वहां पे आपको प्रॉब्लम आने वाली है। या आप बस थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेते हो, ठीक है, नॉर्मल सी इंग्लिश हो तो आप समझ में आ जाती है। अगर कोई फ्लुएंट इंग्लिश बोल रहा है या कोई चीज फास्ट वे में आपके सामने चल रही है तो आप उसको समझ ही नहीं पाते, आपकी जो लिसनिंग स्किल्स हैं वो वीक है, है ना दोस्तों। तो यानी कि हमें इस पे भी काम करना बहुत जरूरी है। दोस्तों ये भी एक कारण है कि हमें इंग्लिश बोलते वक्त फियर क्यों आता है, क्योंकि दोस्तों आप इंग्लिश बोलने से नहीं डर रहे, आप उस इंसान के रिप्लाई को सुनने से डर रहे कि जब मैं इंग्लिश बोलूंगा उसके बाद ये कुछ और ना बोल दे, है ना दोस्तों। अब ये स्पीकिंग से जुड़ा डर है। आप खुद सोचिए, आप डर किस बात से रहे कि सामने वाला क्या इंग्लिश में बोलेगा, मैं उसका रिप्लाई दे पाऊंगा या नहीं दे पाऊंगा। पहले आप जब सुनोगे किसी चीज को तभी तो आप डिसाइड करोगे कि उसका रिप्लाई आप दे पाओगे या नहीं। पहली चीज जो आपको दोस्तों परफेक्ट करनी है वो है स्पीकिंग। दूसरी चीज है दोस्तों लिसनिंग, यानी कि आज से आपको अपनी लिसनिंग पे भी ध्यान देना है। आने वाली वीडियोस में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि लिसनिंग स्किल्स को कैसे आप डेवलप कर सकते हैं और कैसे एक अच्छे लिसनर भी बन सकते हैं। तीसरी दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज है वो है राइटिंग। अब आप दोस्तों कहोगे अरे सर आप तो एक एक करके नई नई चीजें बता रहे हो, अब राइटिंग का स्पीकिंग से क्या लेने देना। दोस्तों इसका भी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग होंगे जो स्कूल स्टूडेंट्स हैं, कॉलेज स्टूडेंट्स हैं, है ना, प्रोफेशनल्स हैं, बिजनेसमैन हैं, बहुत सारी चीजों से आप जुड़े हुए हैं। इवन चाहे आप घर में रहते हैं और अभी आप कुछ वर्क भी नहीं करते, तब भी दोस्तों राइटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? मान लीजिए आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी है, आप बहुत अच्छी इंग्लिश बोलना जानते हैं। अब जिन लोगों से आप इंग्लिश में बात करते हैं उनके माइंड में तो ये कह रहे भाई आपकी इंग्लिश तो बिल्कुल परफेक्ट है। मान लीजिए उन्होंने एक दिन आपको एक एप्लीकेशन दी, एक लेटर दिया, आप किसी बैंक में गए, वहां पे इंग्लिश में आपको एक फॉर्म दिया गया कि भैया इसको पढ़िए, है ना, और उसके बाद इसमें लिखिए कि इसमें क्या लिखना है, या इसका रिप्लाई लिख दीजिए, है ना, या दोस्तों इस लेटर का रिप्लाई भेज दीजिए, इंग्लिश में एक एप्लीकेशन लिख दीजिए, इंग्लिश में एक लेटर लिख दीजिए। अब दोस्तों अचानक से आपका जो जो कॉन्फिडेंस था वो नर्वसनेस में कन्वर्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमें तो बड़ा कॉन्फिडेंस आ गया था कि भाई हमारी इंग्लिश तो बड़ी परफेक्ट हो गई, कि हम बोलना भी सीख गए और सुनना भी सीख गए, यानी कि हम किसी से बात कर लेते हैं। पर अचानक से किसी ने मुझसे कहा कि भैया इंग्लिश में एक लेटर लिख दो, तो अचानक से मुझे डर आ गया। क्यों दोस्तों? क्योंकि इंग्लिश लैंग्वेज से जुड़ा डर अभी आपके अंदर है इन फॉर्म ऑफ राइटिंग, यानी कि राइटिंग को लेकर अभी आपका फियर है, और वो जो फियर है वो आपके बाकी दोनों स्किल्स पे भी इफेक्ट करेगा, यानी आपके स्पीकिंग स्किल्स के ऊपर भी एक इंपैक्ट पड़ेगा और आपके लिसनिंग के ऊपर भी। तो यानी कि दोस्तों जो तीसरा इंपॉर्टेंट पार्ट आपको इंप्रूव करना है वो है आपकी राइटिंग। आपको स्पीकिंग पे ध्यान देना है, आपको लिसनिंग पे ध्यान देना है और आपको राइटिंग पे भी ध्यान देना है। यानी कि अगर आप चाहते हैं कि इंग्लिश का डर आपके मन से परमानेंटली निकल जाए तो ये तीन चीजें पक्का अपनी परफेक्ट करनी ही है, है ना दोस्तों। अब राइटिंग कैसे परफेक्ट होगी उसके बारे में भी मैं आपको आने वाली वीडियोस में डिटेल में समझाऊंगा, है ना दोस्तों। आज हम बस डिस्कस कर रहे हैं कि डर का कारण है क्या, यानी कि इंग्लिश में आपके मन में जो अभी भी डर बसा हुआ है उसको निकालने के लिए आपको किन किन पॉइंट्स पे काम करना है। पहला पॉइंट हो गया स्पीकिंग, दूसरा हो गया लिसनिंग और तीसरा पॉइंट हो गया हमारा दोस्तों राइटिंग। अब लास्ट जो पॉइंट है जिसको आपको समझना है, यानी कि जिस पे आपको अपने वर्क करना है, वो है दोस्तों रीडिंग। अब आप दोस्तों कहेंगे कि सर रीडिंग का स्पीकिंग से क्या लेना देना। दोस्तों फिर से वही बात कि रीडिंग बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों आप कहीं गए और आपको एक फॉर्म मिला, आप एक न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो, कुछ भी एक बुक पढ़ रहे हो और उसको पढ़ने के बाद आप चीजों को समझ ही नहीं पा रहे, है ना दोस्तों। मैंने आपसे कहा कि यार ये न्यूज़पेपर पढ़ना और मुझे बताना कि इसमें क्या लिखा हुआ है, है ना दोस्तों, क्योंकि मेरे मन में तो है कि भाई मेरा जो फ्रेंड है वो बड़ी अच्छी इंग्लिश बोलता है। अब आप जब इंग्लिश का न्यूज़पेपर पढ़ते हैं उसके बाद आपकी जो रीडिंग स्किल्स है वो इतने अच्छे नहीं है, जिसकी वजह से आप चीजों को समझ नहीं पाते, है ना, या इंटरेस्ट डेवलप नहीं कर पाते। तो दोस्तों यानी कि रीडिंग पे भी हमें अपने ध्यान देना ही पड़ेगा।
ओवरऑल दोस्तों, खाली इंग्लिश बोल लेने से आपका जो मन का डर है इंग्लिश को लेके वो दूर नहीं हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि इंग्लिश लैंग्वेज में मेरी एक अच्छी कमांड आ जाए, आपको इन चारों पार्ट्स पे ध्यान देना पड़ेगा। आपको स्पीकिंग भी ठीक करनी होगी, राइटिंग ठीक करनी होगी, लिसनिंग ठीक करनी होगी, रीडिंग भी ठीक करनी होगी। और ये कैसे होगा दोस्तों, स्पीकिंग के बारे में ऑलरेडी मैं आपको अपनी वीडियोस में बताता रहता हूँ। राइटिंग, रीडिंग और लिसनिंग, इन तीनों के बारे में मैं आपको आने वाले वीडियोस में टिप्स दूंगा, प्रैक्टिस करने के तरीके बताऊंगा और साथ में आपको प्रैक्टिस भी कराऊंगा ताकि आपके ओवरऑल जो ये चारों इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं इंग्लिश के वो परफेक्ट हो पाए। आई होप दोस्तों आप समझ गए हो कि मैं आज के video में आपको क्या समझाना चाहता था कि अगर आप चाहते हैं कि इंग्लिश के ऊपर आपका एक सॉलिड कमांड आ जाए तो आपको इन चारों पार्ट्स को परफेक्ट करना पड़ेगा। अगर दोस्तों आपको फिर भी कोई डाउट रहेगा और रिगार्डिंग इन किसी भी सेक्शन के, तो प्लीज कमेंट करके मुझे बताइएगा ताकि मैं आपके डाउट्स को दूर कर पाऊं। आई होप दोस्तों आज की video आपको काफी यूजफुल लगी होगी और उसके देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि आज के बाद हमें किन किन चीजों पे अपनी ध्यान देना होगा ताकि हम अपनी इंग्लिश को परफेक्ट कर पाए। अगर दोस्तों आपको आज की video अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ भी शेयर करना मत भूलिएगा ताकि वो लोग भी इस video को बेनिफिट ले पाएं। अगर दोस्तों आपको मेरे चैनल से कुछ भी बेनिफिट मिल रहा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे और कोई भी यूजफुल video आपसे मिस ना हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।